Hey guys, आज की वीडियो में अगर मैं डाइरेक्ट पॉइंट पर आकर कहूं तो it is on how to study Studying for class, for exams, यह सारी बाते जानना काफी ज्यादा important है Because अगर आप कभी पास में याद करके देखें, यह school time पे तो शायद ही किसी ने बताया होगा कि how to study अगर हमें पता चलेगा कि how to study तो we will know कि याद कैसे होगा And it will be the greatest gift from us to ourselves or anyone So guys, I will share few points और पहले ही बता दूं कि it is not a one night magic ऐसा नहीं है कि आपने सारे points देख लिए, सुन लिए और कल से आपके efficiency 100% होने वाली है Nothing is 100% efficient actually इसके लिए काफी ज्यादा practice करनी पड़ीगी यह हम कह सकते हैं कि काफी ज्यादा consistent रहना होगा Practice is equal to consistency जितना ज्यादा practice उतनी ज्यादा consistency जितनी ज्यादा consistency उतनी ज्यादा practice हमारा सबसे पहला point है where to start किसी चीज़ को शुरू करना ही काफी ज्यादा और tough होता है Start हो जाए then हम automatically process मा आ जाते हैं इसके लिए सबसे पहले खुद को समझे आपके लिए क्या time fit है कौन सा time सही है Everyone is different When it comes to study कोई राद भर पढ़ना prefer करता है कोई सुबा के time So it is up to you कि आप कौन से time पर comfortable है या कहे सकते हैं कि जिस time पर आपके mind के efficiency सबसे ज्यादा है खाना खाने से पहले खाना खाने के बाद वो time खुद की study को दे हमारा second point है reading Reading के दो components है Speed and recall Speed यानी कि जो आपकी book है या आपके notes है उसे आप कितना fast पर सकते हैं एक minute में आप कितने words पर सकते हैं और second आप पढ़ते पढ़ते कितना अपनी memory में retain कर सकते हैं Let me explain माना एक student है A, एक है B और एक है C A जो कि काफी fast परता है बट he can't retain B जो कि धीरे धीरे परता है बट चीजों को याद करते वे परता है C जो fast भी परता है और चीजों को retain भी कर लेता है A बनने का कोई फाइदा नहीं है B बनेंगे तो दिन भर बस पढ़ना ही पढ़ना होगा We have other things to do हमारे पास और भी बहुत सारे काम होते हैं करने के लिए C बनने के लिए आपको practice करनी होगी अब don't think कि C mastermind है This is a rare thing Mastermind कुछ ही लोग होते हैं अभी हम average को लेकर चल रहे हैं तो अपने mind को शाप किया जा सकता है daily practice से अगर आप quit कर रहे हैं तो भाई आपकी मर्जी अब हम C की खूबिया जानेंगे जो कि हमें अपनानी है पहली खूबी है vocabulary जब भी आप कोई paragraph पढ़ते हैं तो आप उसको तभी retain कर सकेंगे जब आपको समझ आएगा आपको तभी हो समझ आएगा जब आप उसके words के साथ familiar होंगे words के साथ familiar होने के लिए आपका अपनी vocabulary बढ़ानी पढ़ेगी और वो आप बढ़ा सकते हैं पढ़के second property है pre-read pre-read means कोई भी chapter जब आप पढ़ना शुरू करते हैं तो उसका title, heading, summary को पहले ही पढ़ ले इससे ये होगा कि chapter में क्या है ये भी आपको पता चल जाएगा और कोई unfamiliar words आपको मिलेगा तो आप पहले ही उसकी meaning ढूंड लेंगे उसकी third property है कि वो fast पढ़ता है fast पढ़ने के लिए vocabulary अच्छे होनी चाहिए जो कि daily reading practice से आप कर सकते हैं second, खुद को time limit दे यानि timer set करके खुद को goal दीजिए कि 15 minute में I will read 30 pages, try करे कि जब कभी भी आप पढ़ रहे हो तो आपके सामने wall हो क्योंकि movement करती भी चीज़ें आपको distract करेंगी distract means आपकी आखें उस चीज को देखेंगी और आखे paragraph या notes की जगा किसी और चीज को देखेंगी तो automatically आपके reading speed effect होगी now अगर आपकी vocabulary अच्छी है तो means आपको topic समाज आ गया और अगर आप fast पढ़ रहे हैं तो obviously आप कम time पे ज़्यादा retain कर सकते हो हमारा next point है note making note making के भी काफी सारे तरीके हैं एक तो कि अपने friend से notes मागना और बिना सोचे समझे उसे लिख देना या उसका print out निकाल लेना but this is of no use in long term मजाग से हट कर अगर देखें तो there are many methods for note making like cornel method, charting method, outline method but the only method जो मैं आपको बताऊंगी वो है cornel method वो इसलिए क्योंकि इसका कोई disadvantage नहीं है this is because अगर हमारा कभी class में ध्यान नहीं भी है तो भी it will help us इसमें क्या करना है आपको अपने page के 4 section करना है ठीक है? उसके बाद एक मैं आप अपने main notes लिखेंगे next box मैं आप notes related questions लिखेंगे third box मैं जो नई words आपने सीखे उन words को लिखेंगे और fourth जो कुछ भी आपने पढ़ा उसके small summary यह काफी ज्यादा efficient है और आपका time भी बचाएगा I hope you will adopt this method क्योंकि see उस page में जो words समझ नहीं आए है उनकी meaning भी आजाएगी और अगर आपने questions लिखें question लिखना is very important तो इससे क्या होगा कि कभी आप याद करेंगे तो what you need to do right side में जहाँ पर आपके main notes है वहाँ पर हाथ रखके आपको questions को answer करना है इससे आपके mind को थोड़ा work करना पड़ेगा क्योंकि जहाँ direct paragraphs को पढ़ते हैं तो इससे हमारा mind कोई function नहीं करता है बस एक-एक words को पढ़ता है और इससे हमें बस लगता है कि हमें याद हो रहा है बट हमें याद नहीं हो रहा है तो adopt this method of note making हमारा final point है how to remember इस तिल भूलना हमारे mind की property है कुछ time period में हम चीजों को भूलते ही है इसके लिए याद रखने के लिए सबसे पहली चीज जो most important चीज है वो है revision second, whenever you study understand what you are reading पढ़ते पढ़ते चीजों को connect करना है जैसे किसी गाने के साथ किसी number के साथ या कोई incident, joke के साथ उसे connect करें कोई word जो out of your language है उसे तोड़ कर उसे अपने ही meaning देके fantasize करें it will help you to remember many things और हमारा जो most important point है वो ये है कि जो भी आप पढ़ रहें उसे apply जरूर करें means class में होने वाली discussion में पार्ट लें अगर पहले से पढ़ा होगा तो you will feel confident और अगर नहीं पढ़ा होगा तो we all know कि class में कैसा फिल होता है मतलब simply कि आपका confidence घट जाएगा that's why prayer reading is very important conclusion is कि memorize करने के लिए understand it and try to connect it with something I hope आपको ये points समझ आए होंगे और आप इन्हें अपनी study में adapt करेंगे and if yes then please do share the video thank you